नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का quick hindi पर और मैं हूं अभिनव सिंह। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको PowerPoint पे डिस्कस करूंगा। मैंने आपको बहुत सारे वीडियोस बना दिया है, एम एस वर्ड भी पूरा डिस्कस कर चुका हूं मैं अच्छे से। तो एम एस वर्ड तो ज़रूर देख लेना, क्योंकि एम एस वर्ड जैसा है उसी तरह से एक्सेल और PowerPoint ये दोनों भी सिमिलर है दोनों से, ठीक है। इसीलिए आपको तीनों सिमिलर हैं, मतलब काफ़ी कुछ सेम है। तो आज देखो बताऊंगा मैं आपको पहले कैसे स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो देखो सबसे पहले जो मैंने आपको बताया था तरीका कि अगर आपके डेस्कटॉप पे इस तरह से अगर शॉर्टकट आइकॉन बना हुआ है तो उसको डबल क्लिक करोगे तो स्टार्ट हो जाएगा, देख रहे हो इस तरह से। खैर दूसरा तरीका ये है कि आपको सर्च बार से टाइप करना है, पावर लिखोगे ना यहाँ पे तो PowerPoint आ जाएगा ऑटोमेटिक। देखो सबसे ऊपर लिखा हुआ है PowerPoint 2013, तो इससे भी आप कर सकते हो। उसके बाद रन कमांड द्वारा विंडो प्लस आर प्रेस करोगे तो रन कमांड आपके सामने ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे लिखना है आपको पावर पी एन टी, ठीक है, याद रखना पावर पी एन टी जब लिखोगे आप तो एंटर कर दोगे तो PowerPoint ओपन हो जाएगा। तो ये सारे रास्ते हैं PowerPoint ओपन करने के। उसके बाद जैसे देख सकते हो आप 2013 का है ये लेटेस्ट वर्जन, 2013, 16 सब सेम है। तो एकदम लेटेस्ट वर्जन मैं आपको बता रहा हूँ। देखो इसमें पहले क्या था, डायरेक्टली ओपन हो जाता था ब्लैंक प्रेजेंटेशन, लेकिन अभी क्या है कि हमारे सामने इतने सारे पेजेस मिलते हैं ऐसे बने हुए, थीम इसको बोलते हैं, जो पहले से बना होता है, टेम्पलेट बोलते हैं, थीम बोलते हैं, जो ऑलरेडी रेडीमेड होते हैं ये सब, ठीक है। तो हमें ब्लैंक प्रेजेंटेशन पे टिक करके इस तरह से हमारे सामने दिखेगा, ये लुक है PowerPoint का। अब देखो इसमें क्या-क्या कुछ ज़रूरी बातें आप समझ लो पहले। सबसे पहले टाइटल बार से स्टार्ट करते हैं। टाइटल बार मैंने सबको आपको बता दिया था। देखो यहाँ पे वही सब कुछ है जैसे वर्ड और एक्सेल में था, वही सब कुछ यहाँ भी उसी तरह से है। एक रिबन डिस्प्ले ऑप्शन यहाँ पे अलग से कर दिए हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। ये PowerPoint में टाइटल बार में वो सबसे ऊपर यहाँ पे बना होता है, ठीक है। उसके बाद सब कुछ सेम वैसा ही है। और देखो जैसे वर्ड हम करते तो डॉक्यूमेंट वन के नाम से होता था और एक्सेल में बुक वन के नाम से होता है, और यहाँ देखो प्रेजेंटेशन वन के नाम से PowerPoint है, है कि नहीं। ये देखो बाय डिफ़ॉल्ट प्रेजेंटेशन वन के नाम से है। अब इधर देखो ये रेडो अंडो का ऑप्शन है, सेव करने का ऑप्शन है, और यहाँ पे स्टार्ट फ्रॉम बिगिनिंग, मतलब स्लाइड शो आपको स्टार्टिंग से स्टार्ट होगा। जब आप बनाए रहोगे कोई स्लाइड, कई सारे बना रहोगे जब, तो वो स्लाइड शो जब आपको करना होता है तो उसके लिए है ये, तब आपका बिगिनिंग से स्टार्ट होगा। इसका शॉर्टकट की होता है एफ फाइव, मतलब आप एफ फाइव जब करोगे तो आपका स्लाइड स्टार्ट हो जाएगा, स्टार्ट में शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब देखो नीचे बात कर लेते हैं स्टेटस बार के बारे में। इसमें भी वैसे होता है सब कुछ।
यहाँ पे लिखा होगा वन ऑफ वन, मतलब जिस स्लाइड पे आप काम कर रहे हो, अभी एक ही स्लाइड हमने किया है तो वन ऑफ वन लिखा हुआ है यहाँ पे। और यहाँ पे देखो नोट्स, अगर नोट्स ऐड करना चाहोगे तो यहाँ पे आ जाएगा। कमेंट्स ऐड करना चाहोगे, देखो जैसे ये कमेंट्स ऐड करना चाहें तो यहाँ पे देखो कमेंट्स का ऑप्शन आ जाएगा इस तरह से। ये इसको बोलते हैं कमेंट्स। नोट्स नीचे आ जाता है, यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा अभी। आगे देखते हैं, ये ये नॉर्मल, मतलब ये नॉर्मल मोड में अभी आप काम कर रहे हो, ठीक है, जैसे जैसे अभी है। और स्लाइड सॉर्टर में करोगे तो इस तरह से आपका दिखेगा, देख रहे हो। अगर नॉर्मल कर दोगे तो वो नॉर्मल हो जाएगा इस तरह से। अभी वो नॉर्मल मोड में आ चुका है। ये रीडिंग व्यू, एक रीडिंग व्यू होता है इस तरह से। रीडिंग व्यू आप कुछ लिखा ही नहीं इसमें, तो क्या करोगे आप, फिर से इसको नॉर्मल मोड में कर लेते हैं। तो इस तरह से नॉर्मल मोड में हो जाएगा ये। और स्लाइड शो स्टार्ट करने के लिए ये यहाँ पे देखो बटन बना हुआ है, इससे हम स्लाइड शो स्टार्ट करते हैं। अगर बन गया है स्लाइड हमारा तो उसके बाद की बात है ये। और इसमें इधर देखो जो जोम है इसमें 74% बाय डिफ़ॉल्ट है, ये फिट है स्क्रीन से, इस वजह से ये 74% हो गया है इसमें। ये जो इधर इस स्लाइड का फर्स्ट स्लाइड का ऑप्शन है इसमें, इस वजह से इसमें देखो बाय डिफ़ॉल्ट 74% ही है। और इसमें अधिकतम हम 400% कर सकते हैं और न्यूनतम 10% कर सकते हैं। जैसे सब में किए थे वैसे इसमें भी है। एक्सेल और PowerPoint में सेम होता है और वर्ड में 500% अधिकतम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। बाकी के ऑप्शन देखे और फाइल के सेम वैसे सब कुछ फाइल में है इसमें भी, जो मैंने आपसे बताया था एक्सेल और वर्ड में वैसे सेम इसमें भी है। देखो बहुत कुछ सेम है इसमें, इसीलिए जो वर्ड देख लिया होगा उसको एक्सेल और PowerPoint में आसानी हो जाएगी। तो जो इसमें एक्स्ट्रा चीज़ें हैं उस पर डिस्कस करूँगा मैं। देखो होम में तो काफ़ी कुछ है इसमें, वैसे बहुत कुछ देखो, paragraph, font, slides, clipboard. Slides अलग से है, बाकी फॉन्ट वही है, क्लिपबोर्ड वही है, पैराग्राफ वही है, एडिटिंग है, एक ड्राइंग का ऑप्शन है। इसमें कुछ चीज़ें हैं क्योंकि भाई PowerPoint है, प्रेजेंटेशन के लिए है ये ये इसमें बहुत सारे इंसर्ट में देखो सब कुछ वही है जो उसमें होता था वर्ड और एक्सेल में, वैसे सब कुछ इसमें भी है। इंसर्ट में कुछ भी अलग से दिख नहीं रहा है इसमें, थोड़ा बहुत चेंजिंग होगा, जैसे फोटो एल्बम का ऑप्शन है इसमें कुछ चीज़ चेंज होंगी। जैसे मैं आप होम पे कुछ चीज़ें मैं यहाँ पे लिखता हूँ, जैसे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, क्लिक टू ऐड टाइटल, यही है हमारा पहला स्लाइड। अब यहाँ पे कुछ भी लिखना है हमें, जैसे हम PowerPoint ही लिख देते हैं क्योंकि हम PowerPoint लर्न कर रहे हैं अभी, तो जैसे PowerPoint, ठीक है, ये हो गया PowerPoint। यहाँ पे क्लिक ऐड बाय सब, मतलब इसमें अपने बारे में थोड़ा बहुत लिख देना चाहिए, जैसे quick hindi लिख देता हूँ मैं, ठीक है, quick hindi, तो ये हो गया इस तरह से। अब इसको आप डिज़ाइनिंग भी कर सकते हो, जैसे इसको चाहोगे तो डिज़ाइनिंग कर सकते हो, यहाँ से इसको बोल्ड कर सकते हो, इसको कलर भी कर सकते हो, जो भी मतलब चाहोगे आप, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं वो इसमें कर सकते हो। जैसे PowerPoint quick hindi को भी हम कर सकते हैं, तो इसको भी बोल्ड कर देते हैं और कलर कुछ चेंजिंग कर देते हैं।
तो इस तरह से देखो ये हो गया। तो ये हमारा फर्स्ट स्लाइड है। और हम चाहें तो इसमें न्यू स्लाइड ऐड कर देख रहे हो new slide control plus M इसका शॉर्टकट की होता है न्यू स्लाइड का कंट्रोल प्लस एम, याद रखना ये भी बात। तो प्रेस करोगे देखो नया स्लाइड ऐड होगा यहाँ पे, ये इस तरह से नया स्लाइड भी हमारा ऐड हो गया। इस पर भी हम कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो पावर पॉइंट टू लिख दो मान लो, इसे पावर टू, ये दूसरा स्लाइड है हमारा। तो ये बाई मैं अपना नाम लिख देता हूँ इसमें अभिनव सिंह, मतलब ये दूसरा स्लाइड है। फिर से स्लाइड और भी ऐड कर सकते हो, जैसे तीसरा स्लाइड, यहाँ भी कुछ लिख सकते हो, यही है स्लाइड, ठीक है। ccc exam, ठीक है। और इसमें इसमें लिख दो बी सी सी, क्योंकि बी सी सी वाले भी होंगे। तो इस तरह से ये सब सारी चीज़ें इसमें ऐड कर सकते हो। ये तीन स्लाइड हमारा ऐड हो गया। तो इसमें डिज़ाइनिंग भी कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। जैसे फर्स्ट स्लाइड में पहुंच गए हैं अभी। अब देखो यहाँ पे पैराग्राफ वही सब कुछ है, कुछ इसमें अलग सा नहीं है। इसमें स्लाइड्स में थोड़ा देख लेते हैं क्या क्या है। लेआउट्स है, तो इसमें आप कोई सा भी लेआउट्स ऐड कर सकते हो किसी किसी डिज़ाइन की तरह। तो ये लेआउट के लिए है। और इधर देखें तो रीसेट है, तो रीसेट कर सकते हो, जो भी मतलब साइज वगैरह अगर इधर उधर आप किए हो तो रीसेट कर सकते हो इसमें। और ये सेक्शन, तो सेक्शन भी ऐड कर सकते हो इसमें, जैसे इस तरह से देखो ऐड हो गया ये। खैर अब इसमें है हम, तो अब देखो ये है फॉन्ट बदलने के लिए, जैसे कुछ सेलेक्ट करोगे तभी इसको ये हाईलाइट हो जाएगा। और ये सब चीज़ें देखो वर्ड में सब कुछ सीख चुके हो आप, इसमें कुछ सीखना नहीं आपको, है कि नहीं। देखो लेफ्ट अलाइनमेंट, सेंटर अलाइनमेंट, जैसे पहले से था राइट अलाइनमेंट, ये सब है ये, तो ये सब पहले सीख चुके हो आप लोग। और टेक्स्ट डायरेक्शन, अलाइन टेक्स्ट, ये सब सारी चीज़ें भी सीख चुके हो आप। ड्राइंग थोड़ा सा अलग है इसमें। अब ड्राइंग में देखो क्या क्या है, इसमें बहुत कुछ है। जैसे इसको चाहोगे ना इसमें ऐड कर सकते हो, मैं दिखाता हूँ किस तरह से। देखो ये इस तरह से ऐड हो गया ना, तो इसको इधर थोड़ा ला देते हैं। इसमें कुछ लिख भी सकते हो, जैसे देखो अभिनव मैंने लिख दिया यहाँ पे, तो देख सकते हो इसको डिजाइन भी कर देते हैं, सेलेक्ट करके बोल्ड कर देते हैं, तो देख सकते हो ये ऐड हो गया इस तरह से। तो इसमें और भी ऐड कर सकते हो आप, जैसे चाहोगे मतलब डिज़ाइनिंग करना आप वैसे डिज़ाइनिंग कर सकते हो पावर पॉइंट में। ये प्रेजेंटेशन के लिए होता ही है, पूछा जाता है ना प्रेजेंटेशन कहाँ पे बनाया जाता है, तो पावर पॉइंट में बनाया जाता है। और ये अरेंज के लिए है, इसमें भी कई स्टाइल में आप मतलब बहुत सारी चीज़ें लगा सकते हो, बहुत सारी चीज़ें अरेंज कर सकते हो। क्विक स्टाइल, तो इसमें भी बहुत देख रहे हो, बहुत सारे किस तरह से आप बदलना चाहते हो, देख देख रहे हो बदल रहे हो, तो वो भी मतलब इसमें बदल सकते हो अपने स्टाइल में, जैसे आप चाहोगे वो आपके मर्ज़ी के ऊपर है। और देखो ये कलर फिल करने के लिए है, जैसे कोई शेप है आपके पास तो उसमें जो भी कलर चाहोगे, जैसे बदल रहा है ना इधर उधर, तो जिस भी कलर में चाहोगे आप उसको उस कलर में आप कर सकते हो। जैसे मैंने ये कलर कर दिया। और शेप आउटलाइन, तो उसका जो आउटलाइन है वो भी आप कलर बदल सकते हो। दिखाता हूँ मैं आपको। जैसे ये कर दिया तो किनारे किनारे देखो ब्लैक हो गया थोड़ा थोड़ा किनारे किनारे, तो इस तरह से ये आउटलाइन हो गया। इसमें बहुत सारी चीज़ें, एडिटिंग में वही सब कुछ है, फाइंड, रिप्लेस, सिलेक्ट, ये वही चीज़ें हैं जो मैंने आपको वर्ड में डिस्कस किया था। और फॉर्मेट में भी बहुत कुछ देख रहे हो, ये जिस जिस पे ले जा रहे हो देखो वैसे बदल रहा है ना उसकी स्टाइलिंग, तो ये भी वैसा है। और ये देखो इसमें जो टेक्स्ट है किस तरह से आप करना चाहते हो, ये तो एम एस वर्ड में भी था, वर्ड आर्ट स्टाइल है ये, तो इसमें ये भी वर्ड आर्ट बदल सकते हो। ये फॉर्मेट का ऑप्शन है। और फॉर्मेट अरेंज का देख लो, तो ये जैसे बीइंग फॉरवर्ड, तो फॉरवर्ड की तरह बन गया ये। और अलाइनमेंट जैसे करना चाहते हो वो भी कर सकते हो आप। तो ये सब सारी चीज़ें, साइज बदलना चाहते हो वो भी बदल सकते हो आप इसी से। तो आपको जैसे मर्जी करे, देख देख इस पर सेप भी इसी में है। फॉर्मेट जो हम लोग करते थे होम में फॉर्मेट पूरा ऑप्शन बना हुआ है, देखिए ये फॉर्मेट का ऑप्शन है, जैसे ड्राइंग लिखा हुआ है ना, ये सारी चीज़ें फॉर्मेट में भी देखो, ये वही चीज़ें हैं सब कुछ जो ड्राइंग में है वही फॉर्मेट में है। इंसर्ट शेप, जो शेप हमने इंसर्ट किया वही तो है ये, तो वही सारी चीज़ें इसमें भी हैं। टेक्स्ट बॉक्स आप इंसर्ट कर सकते हो, शेप जैसे चाहोगे आप मतलब कर सकते हो अपने हिसाब से, किसी भी प्रकार का शेप। जैसे एक मैं लेता हूँ कोई सा, देखो इस तरह से बन गया शेप। तो मतलब आप जैसे चाहोगे वैसे बना सकते हो। देखो कभी-कभी देखते हो ना ऐसे बना होता है कहीं कहीं पे आप, तो इसी से पावर पॉइंट से ही ये बनाया जाता है। इसमें कई और भी ऐड कर सकते हो आप। जब इस पर टिक करते हैं तभी फॉर्मेट का ऑप्शन आता है, जब सेलेक्ट करोगे तभी, बाहर करोगे तो फॉर्मेट का ऑप्शन गायब हो जाता है। मतलब जो ड्राइंग का ये है ये अलग से फॉर्मेट बन जाता है। ये जैसे ये फॉर्मेट बन गया तो फॉर्मेट में जाओगे तो वही सारी चीज़ें ड्राइंग वाला इसमें आ जाता है, ठीक है। देखो वहाँ से गायब हो जाता है ये। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें इसमें है। और ये दूसरा वाला इसमें कुछ हमने किया नहीं, इसको भी चाहोगे तो डिज़ाइनिंग वगैरह बदल सकते हो, बोल्ड कर देते हैं, इसका कलर भी यहाँ से बदल सकते हो आप, कोई सा भी कलर रख सकते हो, जैसे ये कर दिया। तो ये सब सारी चीज़ें इसमें भी आप चाहोगे तो ना ऐड भी कर सकते हो ये सब चीज़ें।
और डिज़ाइनिंग बना सकते हो। जैसे इसको ये देखो लेफ्ट अलाइनमेंट हुआ है ना, इसको हम सेंटर भी कर सकते हैं। देखो ये पावर टू सेंटर हो गया। और इसकी बात करें तो ये भी कर सकते हैं हम, ठीक है। ये भी देखो जो हम कर देते हैं सेंटर अलाइनमेंट, उसी तरह से हो गया ये भी, जैसे वो डिज़ाइनिंग बनी थी। और कोई शेप ऐड करना चाहते हो तो इसमें भी ऐड कर सकते हो। तो वैसे सेम है ये। इंसर्ट की बात करें तो इंसर्ट में देखो जो हमने उसमें पढ़ा था वर्ड में वैसे सब कुछ है, लेकिन कुछ चीज़ें चेंज है। जैसे अब न्यू स्लाइड, ये देखो होम में भी था, आप चाहोगे तो एक स्लाइड और ऐड कर लेते हैं। देखो ये चौथा स्लाइड भी आ गया नीचे। अब यहाँ भी कुछ लिख दो, यहाँ पे लिख देते हैं प्रेजेंटेशन, ठीक है। तो देख सकते हो प्रेजेंटेशन हो गया। और यहाँ पे भी कुछ लिख देते हैं, ऐसे ही लिख देते हैं फोर्थ स्लाइड, ये फोर्थ स्लाइड है तो ये देखो फोर्थ स्लाइड भी कर दिया। अब इसको भी चाहो तो सेंटर कर सकते हो, सेंटर लाइन में पूरा सेलेक्ट करके अपना सेंटर अलाइनमेंट कहाँ से होता है, होम से होता है ये, तो ये सेंटर अलाइनमेंट हो गया। ये भी कर दो सेंटर अलाइनमेंट, ये भी हो गया। ये भी बोल्ड कर देते हैं, ये भी कलरिंग कर देते हैं, इसमें कोई सा कलर ऐड कर सकते हो। फोर्थ स्लाइड में भी चाहोगे तो आप कलरिंग कर सकते हो, बोल्ड कर सकते हो। देखो बोल्ड कर दिया मैंने, कलर भी कर दिया। इसमें बहुत कुछ ऐड भी कर सकते हो आप चाहोगे तो। तो इस तरह से ये हो जाएगा आपका। और इंसर्ट में हमने स्लाइड ऐड किया, ये टेबल है, टेबल किस तरह से आप करना चाहते हो टेबलिंग भी कर सकते हो। जैसे कुछ लिखे रहोगे तभी ऐड होगा। जैसे ये देखो टेबल ऐड हो गया हमारे सामने, तो इसमें बहुत सारी टेबल हैं। देखो टेबल के प्रकार किस तरह से आप चाहते हो, स्टाइल, डिज़ाइनिंग, देख रहे हो ना, ये सब क्या है, टेबल स्टाइल है। तो इस तरह से टेबल भी कर सकते हो आप। और यहाँ पे इंसर्ट में चलते हैं, पिक्चर भी ऐड कर सकते हो, ऑनलाइन पिक्चर स्क्रीनशॉट कर सकते हो, फोटो एल्बम, शेप ऐड कर सकते हो इसमें, स्मार्ट आर्ट, शेप किस तरह से होते हैं, बहुत प्रकार के शेप, जैसे मैंने वो ऐड किया था वही सब कुछ है इसमें। और स्मार्ट आर्ट की बात करें तो देख रहे हो हमारे सामने ये सब आ गया है। तो ये ऐसे ऐड, इसको ऐड कर दोगे ना, जैसे करता हूँ दिखाता हूँ आपको, तो देख रहे हो ये इसमें कुछ लिख दो आप, तो बहुत सारी चीज़ें जैसे टेक्स्ट वगैरह है ना, इसमें आप लिख सकते हो, तो बहुत बढ़िया से बन जाएगा। देखो कभी-कभी आपको दिखता होगा इस तरह से, तो ये सब पावर पॉइंट से ही बनाया जाता है। ये सब कहाँ पे पाया जाता है, इंसर्ट में, ठीक है। चार्ट भी ऐड कर सकते हो आप, ये ऑनलाइन स्टोर ऐप, ये सब सारी चीज़ें, कमेंट्स भी है, जैसे सब कुछ पहले भी था वैसे सब कुछ है। बाकी तो टेक्स्ट बॉक्स और हेडर फुटर, वर्ड आर्ट, ये सब पहले भी आप पढ़ चुके हो। डेट एंड टाइम का है, स्लाइड नंबर, आप उसको नंबरिंग करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। और ऑब्जेक्ट्स और ये सब सिंबल भी आप देखे थे। और ये मीडिया, इसमें एक अलग सा ऑप्शन है, वीडियो भी इसमें ऐड कर सकते हो आप, आडियो भी कर सकते हो। कभी कभी क्वेश्चन आता है कि हम पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन में वीडियो या फिर आडियो ऐड कर सकते हैं, तो बिल्कुल ऐड कर सकते हैं, ये आपने सुना होगा। तो ये सब सारी चीज़ें इसी से होती हैं। अब देखो इस तरह से बन जाएगी। और डिज़ाइन की बात करें तो डिज़ाइन देख रहे हो किस तरह से, बहुत सारी प्रकार के डिज़ाइन ही हमारे सामने जो हम कर सकते हैं, जैसे चाहेंगे वैसे कर सकते हैं, ठीक है। जैसे देखो ये डिज़ाइनिंग हो गया, तो ये हो गया। जैसे पहले वाले पे जाएंगे तो इस तरह से दिखेगा हमारा जो हमने बनाया था। तो ये डिज़ाइनिंग भी कर सकते हैं, जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं, ठीक है। बाकी कुछ इसमें खास नहीं, ट्रांजिशन का ऑप्शन है एक, इसका मैं बाद में डिस्कस कर दूंगा आपसे। स्लाइड शो, रिव्यू, व्यू, ये सब बहुत सिंपल सी है। नेक्स्ट वीडियो में आप बाकी की डिस्कस कर दूंगा मैं आपको। तो इस वीडियो में यहीं पे आज आपको एक बार स्लाइड चला के दिखाता हूँ। जैसे स्लाइड का चलता कैसे है ये बताया था ना आपसे, स्लाइड शो करना है, चलो देख लेते हैं एक बार किस तरह से दिखता है। जैसे स्लाइड शो पे टिक करेंगे तो हमारा स्लाइड शो स्टार्ट हो चुका है, देख रहे हो। तो ऑटोमेटिक ये चल इस, इस तरह से स्लाइड शो होगा। तो ये हमारे नॉर्मली आ चुके हैं जैसे होम पेज पे होते हैं। फिर दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है, अभी स्टॉप करते हैं इस वीडियो को। कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो। तो इस तरह से ये पावर पॉइंट होता है, बड़ा सिंपल होता है, कुछ होता नहीं खास इसमें। क्वेश्चंस बहुत आते हैं, दस पंद्रह क्वेश्चन तो आते हैं एग्जाम में इस। तो वीडियो को सब लोग लाइक ज़रूर कर देना, और जो लोग नए हो चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर देना। और बाकी की जो वीडियोज़ मैंने बनाया है सारा देख लेना, जिनका भी एग्जाम हो तो बहुत आसान रहेगा आपके लिए, नहीं तो बाद में सिर्फ प्रॉब्लम ही होगी, क्वेश्चंस में आपको समझ में कम ही आएगा फिर, इसलिए सारा देख लेना, ठीक है। फिर दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।